हाय एवरीवन, सो हम आ, आज का हमारा टॉपिक है Kronig Penney model. So Kronig Penney scientist थे, इन लोगों ने ऐसे बोला कि जो क्रिस्टल है उसके अंदर हमने आ, उसका पोटेंशियल देखा, वो क्रिस्टल का पोटेंशियल कुछ दिखने में इस तरह से था, राइट। ये हमने प्रीवियस सेशन के अंदर देख लिया था। ये अपना क्रिस्टल का जो पोटेंशियल था वो इस फॉर्म का दिख रहा था। तो ये जो शेप है ये कोई रेगुलर शेप तो है नहीं, ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड शेप है और ऐसी शेप के साथ श्रोडिंगर इक्वेशन को सॉल्व करना डिफिकल्ट होता है। सो Kronig Penny ने अप्रोक्सीमेशन लिया, उन्होंने कहा था कि अप्रोक्सीमेटेड हम इस शेप को थोड़ा सा बदल देते हैं और ऐसा शेप बना देते हैं जो दिखने में थोड़ा सा ईजी हो। तो उन्होंने ये वाली जो लाइन है उसको देखो ऐसे समझा कि ये वाली लाइन को स्ट्रेट ले लो, ओके, और इसका जो शेप है वो इस तरह से कर लो रेक्टेंगुलर, ये ऐसे कर लो, इस वाले शेप का भी ऐसे रेक्टेंगुलर कर लो और इसको भी ऐसे रेक्टेंगुलर कर लो। तो हमारे पास जो नया पोटेंशियल बन के आएगा वो थोड़ा सा दिखने में कैसा दिखेगा, इस तरह से दिखेगा। ये देखो, ये हमारे पास पोटेंशियल दिखने में आ रहा है। तो उन्होंने ऐसे बोला कि यहाँ पर आप क्या करें, इसको पोटेंशियल को हम मानेंगे इस तरह से, but as you can see कि देखो ये वाली विड्थ और ये वाली विड्थ सेम तो नहीं है, तो हम ये दोनों को डिफरेंट डिफरेंट बोलेंगे। तो सपोज हमारा जो पोटेंशियल है, ये हमने पोटेंशियल वाली लाइन ले ली है, ये पोटेंशियल का ग्राफ है हमारा, और जो डायरेक्शन नीचे जो डिस्टेंस है वो हम एक्स ले लेते हैं। नाउ इसे हम सपोज ओरिजिन लेते हैं और ये और लेते हैं हम ए, तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस हो गई वो कितनी हो गई, ए हो गई आपके पास। और उसी तरह से ये वाली जो विड्थ है इसे हम सपोज करो माइनस बी ले लेते हैं, यानी ये डिस्टेंस आपकी कितनी हो जाती है, हम बी ले लेते हैं। और ये ए और बी लेने का रीजन आप देख सकते हैं कि इसका मतलब हमने ये ले, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हमने बी लिया है, जबकि ये जो अंदर खाली जगह है यहाँ पे हमने डिस्टेंस ए लिया है। सो ए टाइम ए जो यहाँ पर ये जो हमने ए विड्थ लिया है यहाँ पे कोई पोटेंशियल नहीं है, और ये जो पूरा बी है यहाँ पर पोटेंशियल मिल रहा है। तो ध्यान रहेगा, देखो जीरो से ए के अंदर हमने नीचे लाइन लिया है, नीचे वाली लाइन का मतलब है जीरो टू ए में आपका पोटेंशियल कितना है, जीरो है, और जीरो टू बी में आपका पोटेंशियल जो है वो आपके पास ऊपर ये लाइन जा रही है, सपोज ये लाइन की हाइट कितनी है, we not, तो जीरो टू बी में आपके पास पोटेंशियल की वैल्यू कॉन्स्टेंट ले ली हमने which is we not, जबकि एक्चुअल ग्राफ के अंदर यहाँ पर ये पोटेंशियल की जो हाइट है वो देखो कंटिन्यू चेंज हो रही है, बट कंटिन्यू जब चेंज हो रहा होता है तो श्रोडिंगर इक्वेशन को सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, इसलिए Kronig Penny ने अप्रोक्सीमेटेड पोटेंशियल इस तरह से ले लिया है, जहां पे जीरो ये ए जो हाइट ए जो विड्थ होगी उसमें कोई पोटेंशियल नहीं है, दिख भी रहा है अपन को कोई पोटेंशियल नहीं है वहां पे, और बी में आपके पास पोटेंशियल है। सो हम इसी पिक्चर के साथ में सॉल्व करके देखेंगे कि वेव फंक्शन जो आता है वो कैसा दिखाई देता है।
सो स्टार्ट करते हैं हम हमारे पास ये वाला पोटेंशियल लेके। ओके सो इस वाले पोटेंशियल के साथ सबसे पहले हम यहाँ पर पोटेंशियल तो हमने लिख ही लिया है कि ज़ीरो से ए में पोटेंशियल ज़ीरो है और ज़ीरो से बी में पोटेंशियल की वैल्यू we note है हमारे पास। अब हम श्रोडिंगर इक्वेशन लिखते हैं सबसे पहले तो देखो ज़ीरो से ए में जब x की वैल्यू ज़ीरो टू ए है तब हम श्रोडिंगर इक्वेशन लिखते हैं। तो श्रोडिंगर इक्वेशन हमारी जनरल क्या होती है, सबसे पहले जनरल श्रोडिंगर इक्वेशन देखते हैं, वो होती है minus h cross square upon two m. हम वन डायमेंशन में ले रहे हैं इसलिए यही लेंगे d two by d x square plus v psi is equals to E psi, या फिर आप इसे लिख सकते हैं d two psi upon d x square plus two m upon h cross square E minus v psi is equals to zero. तो देखो सबसे पहले अगर हम जीरो टू ए में बात करें तो जीरो टू ए में आपका पोटेंशियल कितना है, जीरो है, तो ये v की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो आपको क्या एक्सप्रेशन मिलेगा, d two psi one upon d x square plus two m E upon h cross square psi one is equals to zero. यहाँ साई वन क्या है, इस जीरो टू ए रेंज में यहाँ पर जब पार्टिकल होगा तो उसका वेव फंक्शन मान लीजिए साई वन है और जीरो टू बी के अंदर जो पार्टिकल है उसका वेव फंक्शन हम लेके चल रहे हैं साई टू। तो आपके पास डी टू साई वन ये हमारे पास जीरो टू ए में आ गया है। अगर हम जीरो टू बी में बात करें, ओके, जीरो टू बी के अंदर अपन बात करें तो वेव जो श्रोडिंगर इक्वेशन है वो क्या बनेगी हमारी, d two psi two upon d x square plus two m upon h cross square E minus v naught, क्योंकि आपके पास v की वैल्यू कितनी है जीरो टू बी में, we not है, तो आपके पास यहाँ आ जाएगा psi is equals to zero. ये हमारी जीरो टू ए में भी इक्वेशन होगी और ये हमारी जीरो टू बी में इक्वेशन होगी। अब थोड़ा सा इसके अंदर हम क्या करते हैं, होल्ड ऑन, थोड़ा सा इसके अंदर हम क्या करते हैं यहाँ पे कांस्टेंट पुट करके और उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो वापस से एक बार इक्वेशन लिखते हैं, d two psi one upon d x square plus two m E upon h cross square psi one is equals to zero मिला था और एक हमें मिला था d two psi two upon d x square plus two m upon h cross square E minus v naught is psi is equal psi two equal to zero. तो हमें हमारे पास देखो पार्टिकल अगर उसके अंदर बंधा हुआ है, देखो आपके अगर पा, पास पार्टिकल जो है हमारे पास बीच में कहीं होगा, नीचे का इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है तो इलेक्ट्रॉन इस बैरियर से ऊपर तो जा नहीं सकता है ना। इलेक्ट्रॉन हमें पता है, हम ऊपर वाले इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कर रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन इस पोटेंशियल के अंदर है हम उसकी बात कर रहे हैं। तो अगर कोई इलेक्ट्रॉन इस पोटेंशियल के अंदर है इसका मतलब उसकी एनर्जी जो है इस बैरियर की हाइट से तो कम ही है। अगर उसकी एनर्जी इस बैरियर की हाइट से कम है तो हम क्या कंडीशन लेंगे, ध्यान रखना ये चीज अपन क्या कर रहे हैं यहाँ पे। सो, उसके अगर उसकी मान लीजिए जो इसका मतलब जो पोटेंशियल है उसकी हाइट तो आपके पास we note है और पार्टिकल आपके पास यहाँ कहीं से आ रहा है और ये उसकी एनर्जी है, तो इसका मतलब जो we note है वो हमारा क्या है, ई से बड़ा है। अगर we note की वैल्यू ई से बड़ी है तो ये वाले एक्सप्रेशन में आप ई माइनस we note नहीं ले सकते, आपको we note पहले लेना पड़ेगा। सो ये वाला फंक्शन चेंज होके हमारा क्या हो जाएगा, d two psi two upon d x square माइनस आ जाएगा यहाँ पे फिर, है ना? यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा? माइनस आ जाएगा। So minus two m upon h cross square और ये आ जाएगा v naught minus E psi two is equals to zero. मैंने we not को पहले लेने के लिए बाहर माइनस ले लिया है सो that हमारे पास ये वाली क्वांटिटी क्या रहे, पॉजिटिव बनी रहे। क्यों? क्योंकि आगे जाके ये क्वांटिटी किसी रूट के अंदर आने वाली है और स्क्वायर रूट के अंदर जो वैल्यू होती है अगर वो नेगेटिव हुई तो हमारा इमेजिनरी टर्म हमें मिल जाएगा जो कि हम नहीं चाहते। सो, अब देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस वाले टर्म को हम ऐसे लिखेंगे d two psi one upon d x square plus alpha square psi one equal to zero. अब अल्फा स्क्वायर हमने किसकी जगह रखा है, हमने अल्फा स्क्वायर रखा है two m E upon h cross square की जगह। सिमिलरली यहाँ पर हम इसे क्या रख देंगे, बीटा स्क्वायर रख देंगे। तो d two psi two upon d x square minus beta square psi two is equals to zero. तो यहाँ पर हमारे पास बीटा स्क्वायर कितना हो जाएगा, two m upon h cross square v naught minus E. अब आप देख सकते हैं अगर बीटा स्क्वायर आपने इसको रखा है तो अगर बीटा की वैल्यू आप निकालते तो आप यहाँ पे रूट लगाते और रूट लगाते और अगर हमने ई माइनस we not ही रख लिया होता तो स्क्वायर रूट के अंदर हमें क्या मिलती, नेगेटिव वैल्यू मिलती, जिससे कि हमें इमेजिनरी टर्म मिल जाता जो कि हमें नहीं चाहिए। सो, ये हमारी इक्वेशन नंबर वन हो गई और ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हो गई। आपने सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन अगर पढ़ी हो तो ये वाला जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, d two d square plus alpha square psi one equal to zero. तो जब इसके रूट लेंगे तो प्लस माइनस आयोटा अल्फा आएगा और यहाँ पे आपको d square minus beta square psi two is equal to zero मिल रहा है। तो यहाँ पे आपके पास माइनस है, इसके रूट प्लस माइनस बीटा होंगे। तो बीटा में तो आपके पास आयोटा नहीं आएगा, अल्फा में आपके पास आयोटा आएगा। इस जो सॉल्यूशन लेते हैं प्लस अल्फा स्क्वायर होता है तो उसमें आयोटा लेते हैं और बीटा वाले में हम आयोटा नहीं लेते हैं हमारे पास। ओके, सो इसकी जो सॉल्यूशन है आपके पास देखते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। तो जब सॉल्यूशन लेंगे तो ये चीज ध्यान रखेंगे। इसके अलावा एक चीज और अपन को समझ में आनी चाहिए कि यहाँ पर हम जिस इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं वो अगेन एक पीरियोडिक पोटेंशियल में है। अगर वो एक पीरियोडिक पोटेंशियल में है तो ब्लॉक के हिसाब से जो वेव फंक्शन होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, U K x E raise to power I K x. Bloch ने ये कहा था कि अगर कोई पार्टिकल पीरियोडिक पोटेंशियल में है तो उसका वेव फंक्शन दो पार्ट का प्रोडक्ट होना चाहिए, एक तो पीरियोडिक फंक्शन आना चाहिए और दूसरा प्लेन वेव होना चाहिए जिसे हम एक्सपोनेंशियल लें। तो आपके पास साई की वैल्यू ये है, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि d psi by d x कितना होगा, तो देखो d psi by d x कितना होगा, पहले एक बार यू का कर देते हैं एक्सपोनेंशियल को कांस्टेंट, फिर एक्सपोनेंशियल का कर देते हैं, यू को कांस्टेंट रखते हैं। तो सबसे पहले मैं एक्सपोनेंशियल का कर रही हूँ तो मुझे मिलेगा I K E raise to power I K x, उस टाइम पे यू के एक्स को कांस्टेंट रख दीजिए।
Plus e raise to power i k x को कांस्टेंट कर देते हैं और यू का कर देते हैं d u by d x. यहाँ पे मैंने सिर्फ यू लिखा है, इस यू का मतलब आप समझिए यू के एक्स ही लिखा हुआ है। इसी तरह से मैंने यहाँ पे सिर्फ साई लिखा है, बट आप इसका मतलब समझिएगा कि यहाँ साई ऑफ एक्स है। दोबारा डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो d two psi upon d x square आपके पास कितना होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर हमें दोबारा करना पड़ेगा। सो, अगेन यहाँ पे आई के को कॉमन ले, आई के को बाहर ले लेते हैं और इन दोनों का करते हैं। इन दोनों में फिर से हमें सबसे पहले एक्सपोनेंशियल का कर देते हैं, तो एक्सपोनेंशियल का मिलेगा ई की पावर आई के एक्स और यहाँ पे यू के एक्स मिल जाएगा। ओके, प्लस अब इस बार e raise to power i k x को एज इट इज रखते हैं और यू का कर देते हैं, यू का कितना हो जाएगा d u by d x. Plus यहाँ पर आप देखिए फिर से हमें ई की पावर आई के का कर देते हैं और यू को कांस्टेंट रखते हैं, प्लस और फिर ई के पावर आई के एक्स और यू का कर देते हैं d u by d x. अब देखो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो के स्क्वायर हो जाएगा और आयोटा स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस का के स्क्वायर आ जाएगा, minus k square e raise to power i k x, साथ में यू है, मैं इसे यू ही लिख देती हूँ सिर्फ, और ये इससे मल्टीप्लाई होगा अंदर तो आपको क्या मिलेगा plus i k e raise to power i k x d u by d x plus I k e raise to power i k x u plus e raise to power i k x d u by d x. हम शायद कुछ टर्म स्किप कर गए यहाँ पे। अच्छा, ये वाले इसके साथ आपके पास आयोटा के है और ये आयोटा के आपके पास मल्टीप्लाई, हम्म, देखने दीजिए, हमने शायद यहाँ पर कुछ गलती कर दी क्या। ये e raise to power i k x हो जाएगा एंड then हमने इसका किया है, ओके ओके, यहाँ पे आपके पास आयोटा के मल्टीप्लाई हो रहा है एंड then यहाँ पे हमने e raise to power i k का कर दिया है। ओके, हमें d two u by d x square करना रहेगा। राइट राइट राइट, इसमें देखिए आप ये वाला टर्म देखिए एक बार, इसका हमने e raise to power i k का कर दिया, उस टाइम पे हमें यू को कॉमन रखना था, d u by d x को एज इट इज रखना था, तो ये d u by d x आएगा यहाँ पे, है ना, यहाँ पे d u by d x आएगा। और फिर हमने e raise to power i k x को एज इट इज रखा और d u by d x का किया तो d two u by d x square आएगा। राइट राइट, तो ये हमने यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, आप देख लीजिएगा। सो हमने minus k square e raise to power i k x u plus I k e raise to power i k x d u by d x हो जाएगा। और यहाँ पे आपके पास इसके साथ मिलेगा d u by d x और इसके साथ मिलेगा d two u by d x square. So ये आपको मिल रहा है plus I k e raise to power i k x d u by d x and plus e raise to power i k x d two u by d x square. ये दोनों टर्म आपके पास सेम टू सेम है, सो आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे minus k square e raise to power i k x u plus two iota k e raise to power i k x.
D u by d x plus e raise to power i k x d two u by d x square. अब ये देखो हमें मिल चुका है d two psi upon d x square. So हमारे पास यहाँ पर क्या हो रहा है कि हमने साई की वैल्यू निकाली है, d two psi upon d x square की वैल्यू निकाली है, और ये जो साई है वो क्या है, ये एक इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन है जो कि क्रिस्टल के अंदर मूव कर रहा है। और अगर यहाँ पे आपके पास हमने जो यहाँ पर श्रोडिंगर इक्वेशन लिखी है, यहाँ पर भी देखो हम उस इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं जो कि इस पीरियोडिक पोटेंशियल के अंदर मूव कर रहा है, और उसके लिए हमारे पास ये दोनों इक्वेशंस आई थी। तो इसका मतलब ये है कि जिस वेव फंक्शन की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हमने जो वेव फंक्शन निकाला है, ये वाला जो साई हमने लिया है, ये उसी इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन होगा जिसके लिए हमने श्रोडिंगर इक्वेशन लिखी है। अगर ये उसका सोल्यूशन है या उसको सेटिस्फाई कर रहा है तो डेफिनेटली इसका मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन है, तो हमने जो दो श्रोडिंगर इक्वेशन लिखी है ये उन दोनों को सॉल्व करना, ये उन दोनों को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो आपके पास यहाँ पे हमने सिर्फ साई लिखा है, इसी साई की जगह अगर हम साई वन लिख लेंगे तो ये आपके पास जीरो टू ए रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होगा उसका वेव फंक्शन हो जाएगा। और अगर यहीं पे हम साई टू ले लेते हैं तो ये कौन सा हो जाएगा, जीरो टू बी रेंज में हमने जो श्रोडिंगर इक्वेशन लिखी है ये उसका सोल्यूशन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर साई वाले एक्सप्रेशन में और डी टू साई वाले एक्सप्रेशन में एक बार साई वन ले लेंगे, एक बार साई टू ले लेंगे, और फिर हम इसको किस में रखेंगे, जो श्रोडिंगर इक्वेशन हमने जीरो टू ए और जीरो टू बी में लिखी है। देखो ये वाली, ये जीरो टू ए थी और ये जीरो टू बी रेंज में है। तो यहाँ पर आपके पास साई टू आ रहा है, यहाँ पे आपके पास साई वन आ रहा है। साई वन भी क्या होगा, ब्लॉक इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन, साई टू भी क्या होगा, ब्लॉक इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन, और वो हमने ब्लॉक थ्योरम से अभी अभी निकाल लिया। तो हमें यहाँ पर नीड किसकी है, साई वन की, और यहाँ पे हमें d two psi one upon d two square चाहिए। यहाँ पर आपके पास साई टू है, यहाँ पर हमें d two psi two upon d x square चाहिए। तो चलिए हमारे पास because psi one psi two आ चुका है तो हम यहाँ पर उसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद हम लेते हैं, ये हम निकाल चुके हैं। तो देखो सबसे पहले हम लेते हैं, हमारे पास देखो क्या हो जाएगा, साई वन हमारे पास हो जाएगा e raise to power i k x, और यू था हमारे पास, हम वहां पे you one ले लेते हैं। साई टू आपके पास हो जाएगा e raise to power i k x और यू की जगह आ जाएगा you to. इसके अलावा d two psi one upon d x square मैंने अभी अभी निकाला है प्रीवियस उसमें, तो वहां पे हमें क्या मिला था, minus k k square e raise to power i k x, u one मिल जाएगा two iota k i k x d u one upon d x e raise to power i k x d two u one upon d x square. Similarly आपको डी टू साई टू मिल जाएगा। तो हमारे पास जीरो टू ए में जो इक्वेशन थी वो क्या थी, जीरो टू ए में देखिए, जीरो टू ए में हमारे पास इक्वेशन थी d two psi one upon d x square plus alpha square psi one is equals to zero. तो यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं, देखो ये सारी वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी और ये साई वन आपको यहाँ पर पुट करना है। सो हम रख देते हैं minus k square i k x u one plus two iota k I k x d u one by d x I k x d two u one by d x square plus alpha square के साथ साई वन साई वन ये रहा हमारा e raise to power I k x u one equal to zero. आप देख सकते हैं एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट सब में से कॉमन आ रहा है और कॉमन आके हम उसे राइट साइड में भेज के ज़ीरो कर देंगे। अब सबसे पहले हम इस वाले टर्म को लिखते हैं तो ये आ जाएगा d two u one upon d x square. फिर मैं इस वाला टर्म को ले रही हूँ डिक्रीजिंग ऑर्डर में तो two iota k d u one upon d x आ जाएगा। अब जो बचा हुआ टर्म है उसमें देखो आपके पास यहाँ पर भी you one है, यहाँ पर भी you one है, यहाँ पर अल्फ़ा स्क्वायर है, यहाँ पर माइनस के स्क्वायर है। सो हम क्या लिख सकते हैं, alpha square minus k square u one is equal to zero. अब ये आपने लिखा है कौन से रीजन में, ज़ीरो टू ए में। अब सेम सिचुएशन आप साई टू के साथ करेंगे, d two psi two upon d x square निकालेंगे और कौन सी इक्वेशन में पुट करेंगे, इस इक्वेशन में जिसमें आपके पास था d two psi two upon d x square minus beta square psi two equal to zero. So ये आप खुद से ट्राई कीजिएगा, आपको जो इक्वेशन मिलेगी वही मिलेगी d two u two upon d x square two iota k d u two upon d x minus beta square plus k square u two equal to zero. Same जैसे मैंने you one के लिए लिखा है वैसे ही आपको you to के लिए मिल जाएगा। तो ये जो इक्वेशंस है ये वाली और एक वापस वन वाली लिख लेते हैं, d two x two plus two iota k d u one upon d x plus alpha square minus k square u one equal to zero. ये जो दो इक्वेशन हमें मिली है ये आपके पास ज़ीरो टू ए में है और ये आपके पास ज़ीरो टू बी में है। सो, आपके पास यहाँ पर जो दो इक्वेशन हमें मिल रही है ये सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। इनके जो सॉल्यूशंस होते हैं वो एक्सपोनेंशियल टाइप के लिए जाते हैं। सो, आप मैथमेटिक्स में देख लीजिएगा सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन के सॉल्यूशन कैसे लेते हैं। मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली बस ये बता रही हूँ कि you to और you one जो है उनके सॉल्यूशन होंगे एक्सपोनेंशियल और वो कुछ इस तरह से दिखेंगे। हम लिखते हैं ना नॉर्मली इस तरह की इक्वेशन होती है तो हम हमारे पास सॉल्यूशन कैसे आता है, c one e raise to power I k x और c two e raise to power something power, वो आयोटा आता है या नहीं आता वो डिपेंड करता है यहाँ पे आपके पास प्लस है या माइनस है। सो जो you one होगा उसका सॉल्यूशन हम लिखेंगे। अब देखो आपके पास यहाँ पे क्या आ रहा है, alpha square minus k square, but आपके पास यहाँ पे प्लस आ रहा है। जब यहाँ पे प्लस आता है ना तो ऊपर आयोटा लिया जाता है, तो हमें आयोटा लेना पड़ेगा। और ये देखो alpha square minus k square है तो एक बार आ जाएगा अल्फा माइनस के और एक बार आ जाएगा आपके पास अल्फा प्लस के। तो ये सॉल्यूशन तो हो जाएगा you one का। सिमिलरली you to के अंदर आपके पास माइनस है तो ध्यान रखना आयोटा नहीं आएगा, आयोटा नहीं आएगा तो हम यहाँ पे दूसरा कोई वो कांस्टेंट लेते हैं and e raise to power ऊपर आयोटा नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस होता है जब आयोटा नहीं आता है, बट यहाँ पे क्या है beta square plus k square, तो इसके दो रूट क्या होंगे, इसके दो रूट होंगे बीटा प्लस आयोटा के And beta minus iota k, क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा? Beta square plus k square मिलेगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे इसके दो रूट आपने क्या लिखे, alpha plus k and alpha minus k. तो ये आपको ध्यान रखना है सॉल्यूशन लिखते वक्त। तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा beta minus iota k x plus d e raise to power beta plus iota k x. तो ये दोनों ध्यान रखना, इनके सॉल्यूशंस होंगे। सो आपके पास मेजर तो है u one and u two. अब हम क्या करेंगे, ए बी सी डी ये कांस्टेंट हमें डिटरमाइन करने हैं। तो इन कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम बाउंड्री कंडीशन लगाएँगे। और देखो बाउंड्री कंडीशन ये होती है कि जो साई होता है और डी साई, आपने क्वांटम मैकेनिक्स में पढ़ा होगा, साई और d psi by d x क्या होने चाहिए, कंटिन्यूअस होने चाहिए बाउंड्री पे, दोनों ही कंटिन्यूअस होने चाहिए, साई भी कंटिन्यूअस होना चाहिए और d psi upon d x भी कंटिन्यूअस होना चाहिए। अब हमारे लिए बाउंड्री की, बाउंड्री का मतलब क्या होगा, सो, हमने जो पोटेंशियल लिया था वो ध्यान से देखिएगा एक बार, हमने जो पोटेंशियल लिया था वो इस तरह से था, यहाँ पर आपका था v की वैल्यू, ये आपका था v naught, zero, a and minus b. इस इधर वेव फंक्शन है साई टू, इधर वेव फंक्शन है साई वन। तो चार कंडीशंस मैं आपको बता रही हूँ। फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन हम क्या लगाएँगे, अगर आप ध्यान से देखें तो x equal to zero देखो, ये जीरो वाला पॉइंट, तो ये वाली बाउंड्री के राइट साइड में आपके पास साई वन है, लेफ्ट साइड में आपके पास साई टू है। तो इस बाउंड्री के किसी भी पॉइंट, पॉइंट, पॉइंट को अगर आप देखेंगे तो वो पॉइंट किसमें काउंट होगा, वो साई वन वाले रीजन में भी काउंट होगा और साई टू वाले रीजन में भी काउंट होगा। लेकिन साई की एक कंडीशन होती है कि जो साई होता है वो सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, यानी किसी भी पॉइंट पे उसकी दो वैल्यूज नहीं मिलनी चाहिए। तो अगर x equal to zero देखें, x equal to zero आपके पास अगर आपने साई वन साई टू को अलग माना तो x equal to zero पे दो वैल्यूज आ जाएगी और दो वैल्यूज अलाउड नहीं होती है साई में, ये सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, एक मानी होना चाहिए। तो x equal to zero पे आपको क्या मिलेगा, x equal to zero पे आपका psi one is equal to psi two होना चाहिए। ओके, एंड सेकेंड आपका क्या होना चाहिए, similarly x equal to zero पर आपका d psi one upon d x और d psi two upon d x भी बराबर होना चाहिए, क्योंकि जो कंडीशन साई पे लगती है वही हमारे पास क्या लगती है, d psi by d x पर। तो ये कंटिन्यूअस होना चाहिए। तो यहाँ से हमें दो कंडीशन मिल जाएगी। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारा साई वन साई टू तो खत्म हो चुका है, हमारा साई वन साई टू की जगह क्या आ चुका है, you one you to आ चुका है। देखिए ये you one आ चुका है, ये you to आ चुका है। तो जो कंडीशन हम साई वन साई टू पे लगा रहे थे वही कंडीशन हम किस पे लगाएँगे, you one you to पे। तो इस कंडीशन की बजाय हम कौन सी वाली कंडीशन यूज करेंगे, you one you to, और इसकी जगह हम क्या करेंगे, d u one by d x is equals to d u two upon d x. ये एक्स इक्वल टू जीरो पे दो कंडीशन, तो हमारे पास तो चार अननोन है ए बी सी डी। तो चार अननोन को फाइंड आउट करने के लिए हमें कितनी इक्वेशन चाहिए, चार। हमारे पास कितनी आ जाएगी यहाँ से, दो इक्वेशन आ जाएगी। तो इसी तरह से हम यहाँ पर दू-, दूसरी और कंडीशन कहाँ से लाएँगे, दूसरी और कंडीशन लाएँगे हम यहाँ पर। देखो एट एक्स, तीसरी कंडीशन देखो, तीसरी कंडीशन हम लाएँगे at x equal to a.
and x equal to minus B. अब ये दोनों पॉइंट बिल्कुल आइडेंटिकल है। कैसे? आप देखिए x equal to ए ये वाला पॉइंट है, और आपको मैंने बताया था कि हमारे पास जो पोटेंशियल है वो पूरा का पूरा पीरियोडिक है। पूरी पीरियोडिक का मतलब अगर मैं यहाँ पे आपके पास रेड कलर से एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, ये देखो आपके पास ये रेड कलर वाली जो लाइन है, हाँ, अब यही स्ट्रक्चर आपके पास बार बार रिपीट हो रही है, सेम स्ट्रक्चर, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक तो डिफरेंट स्ट्रक्चर है, अब यही स्ट्रक्चर आपके पास बार बार रिपीट हो रही है। कैसे? आप वापस यही स्ट्रक्चर यहाँ से रिप्रेजेंट करेंगे, देखो वापस यही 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 स्ट्रक्चर आपके पास आगे आ गई, फिर आपके पास यही स्ट्रक्चर वापस आ गई, फिर आपके पास यही स्ट्रक्चर, तो यही बार बार रिपीट हो रहा है, यानी कि यहाँ पर कोई पॉइंट आप ले रहे हो तो वो पॉइंट बिल्कुल सिमिलर होगा किसी ऐसे पॉइंट के जो यहाँ पर हो, राइट। और ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बिल्कुल सिमिलर होगा। सिमिलरली आगे अगर आ, आप आपके पास सेम सिचुएशन आती है तो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट सिमिलर होगा। तो point number one and point number two आपके पास आइडेंटिकल है, सेम है, बिल्कुल सेम है। अगर वो सेम है तो उन पे वेव फंक्शन सेम होना चाहिए। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो जो फर्स्ट पॉइंट है वहां पर हम हम क्या लेंगे, यहाँ पर साई वन को ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो साई वन है, क्योंकि साई वन की बाउंड्री आ रही है ना, साई वन की बाउंड्री आ रही है पॉइंट वन पे, तो psi one at x equal to A वो बिल्कुल इक्वल होगा पॉइंट नंबर टू पर वेव फंक्शन। अब पॉइंट नंबर टू कहाँ आ रहा है, देखो ये साई टू की बाउंड्री है, साई टू की बाउंड्री है। और एक्चुअल में होता क्या है, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, देखिए मैं आपको थोड़ा सा सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। आपने ये वेव फंक्शन लिया, ठीक है, यहाँ आपका आ रहा है, सपोज हमने यहाँ पर लिया है जीरो, ये आपका ए है और ये आपका माइनस बी है। ओपन वाले रीजन में हमारे वेव फंक्शन आएंगे साई वन साई वन, और क्लोज वाले में आपके पास आएंगे साई टू साई टू। देखिए ये साई टू होगा, ये साई टू होगा, ये आपके पास साई टू होगा। सो, आपके पास यहाँ पर क्या आ रहा है, अगर मैं x equal to ए पर पूछूं आपसे तो x equal to ए पर आपके पास क्या आ रहा है, x equal to ए जो आ रहा है वो पॉइंट आपने यहाँ कहीं पे लिया है। अब ये साई वन के अंदर भी इंक्लूड हो रहा है और ये साई टू के अंदर भी इंक्लूड हो रहा है, राइट। तो हमारा जो वेव फंक्शन है हम यहाँ पर क्या करेंगे, psi one at x equal to A ले लेंगे, राइट। अब आपके पास जबकि यहाँ पे क्या आ रहा है, आपके पास साई टू आ रहा है, और जो साई टू वाला रीजन था वो हमारा कहाँ से कहाँ तक था, जीरो से माइनस बी तक था। तो साई टू की बाउंड्री हम किससे कंपेयर करेंगे, बी से कंपेयर करेंगे। तो साई टू हम कहाँ लेंगे, एक्स इक्वल टू बी, क्योंकि जो जीरो टू ए लिया है एक्चुअल में हमने, ये बाउंड्री हमने पूरी मानी है साई वन की, और जीरो टू माइनस बी जो हमने मानी है वो हमने मानी है साई टू की। तो दोनों तरह से आप समझ सकते हैं, या तो आप पीरियोडिक नेचर से समझ जाइए कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बिल्कुल आइडेंटिकल है, तो यहाँ पर जो वेव फंक्शन लेंगे वो हम ले लेंगे साई टू, और यहाँ पर जो वेव फंक्शन वो हम ले लेंगे साई वन। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये जो बाउंड्री आ रही है वो कॉमन आ रही है साई वन और साई टू में, तो साई वन की बाउंड्री कहाँ थी, ए पर थी, और साई टू की बाउंड्री कहाँ पर थी, बी पर थी। तो यहाँ पर हम इसको हम इस तरह से लेंगे।
सो, हाँ हम यहाँ थे तो psi one at x equal to a हमारा किसके इक्वल होगा? Psi two at x equal to minus b. लेकिन हम साई वन साई टू की जगह क्या लेंगे? You one you to तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? ये जो चीज हमने साई वन साई टू के साथ करी है सेम टू सेम ये चीज हमें किसके साथ करनी है? D psi upon d x के साथ करनी है। तो साई वन साई टू की जगह हम क्या लेके चल रहे हैं? You one you to तो ये कंडीशन हमारी क्या हो जाएगी? U one at x equal to a is equal to u two x equal to minus b. Similarly d u one by d x at x equal to a is equals to d u two by d x at x equal to minus b. अब हम ये चारों कंडीशन से, चार कंडीशन मिल चुकी है, ये हमें थर्ड कंडीशन हो गई हमारी, ओके, और ये हमारी फोर्थ कंडीशन हो गई यहाँ पे। अब इन चार कंडीशन से हमें क्या करना है, वैल्यूज निकालनी है। तो देखिए चारों कंडीशन से आपके पास वैल्यू निकालेंगे अपन। सो फर्स्ट कंडीशन वापस लेके चलते हैं। सो फर्स्ट कंडीशन आपकी क्या थी, है ना, u one at x equal to zero was equal to u two at x equal to zero. Put करते हैं तो आपका you one you to क्या था, एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। मैं वापस यहाँ पर लिख देती हूँ क्योंकि हमें जरूरत पड़ेगी। सो you one हमारा था a e raise to power iota alpha minus k x plus b e raise to power minus iota alpha plus k x. U two हमारा क्या था, ए, सॉरी सी था यहाँ पे, c e raise to power beta minus iota k x plus d e raise to power minus beta plus iota k x. Okay, so यहाँ पर देखिए अब हम x equal to zero, जैसे ही आप x equal to zero put करेंगे, x, ये जीरो, ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा और ये वन हो जाएगा। एक्सपोनेंशियल वाले सारे टर्म हमारे पास वन हो जाएँगे। सो हमें मिलेगा a plus b is equal to c plus d. Second condition देखो, इसमें d u one by d x करना है हमें, ना, d u one upon d x करना है और फिर x equal to zero put करना है, d u two by d x करना है, फिर हमें x equal to zero put करना है। तो देखिए एक बार, जब आप d u one by d x लेंगे तो d u one by d x यहाँ पे निकालते हैं, d u one by d x हमें क्या मिलेगा, आयोटा अल्फा माइनस के कांस्टेंट बाहर आ जाएगा और वापस आपके पास e raise to power iota alpha minus k x बचेगा। यहाँ पे आपके पास माइनस अल्फा प्लस के बाहर आएगा तो ये हमारे पास आ जाएगा और e raise to power minus b भी साथ में होगा, अल्फा प्लस के एक्स बचेगा, राइट। तो हमारे पास similarly d u two by d x आप निकालिए, उसमें हमें क्या मिलेगा, बीटा माइनस आयोटा के बाहर आ जाएगा और c e raise to power beta minus iota k x minus आपके पास आ जाएगा बीटा प्लस आयोटा के और d e raise to power minus beta plus iota k x. तो ये रख के देखिए, इस वाले इक्वेशन में आप एक्सपोनेंशियल वाले सारे टर्म वन हो जाएँगे, तो रिमेनिंग टर्म आपके पास क्या बचेगा, रिमेनिंग टर्म आपके पास बचेगा d u one by d x करना है तो iota alpha minus k a minus iota alpha plus k b is equals to, ये देखो ये वाला पार्ट बचा और ये वाला पार्ट, एक्सपोनेंशियल वाले टर्म क्या हो जाएँगे, वन हो जाएँगे क्योंकि हमने एक्स की जगह जीरो पुट कर दी है। ये हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे beta minus iota k C minus beta plus iota k D ये देखो हमें कंडीशन मिल जाएगी। तो दो कंडीशन तो हमें मिल चुकी है। थर्ड कंडीशन के लिए हमें क्या चाहिए? X equal to ए पर तो हमें लेना है u1 और x equal to minus b पर हमें लेना है u2 third condition हमारे पास क्या थी देखो? U1 at x equal to a is equal to u2 at x equal to minus b तो सबसे पहले u1 पे देखो आप देख लेना x equal to a put कर रही हूँ मैं तो हमें मिलेगा a e raise to power iota alpha minus k यहाँ पे x था, वो x की जगह आ जाएगा a b e raise to power minus alpha plus k x के यहाँ पे आ जाएगा a is equals to c e raise to power beta minus iota k x की जगह आ जाएगा minus b and plus d e raise to power minus beta plus iota k x की जगह आ जाएगा माइनस बी ये थर्ड कंडीशन हमें मिल जाएगी। फोर्थ कंडीशन देखते हैं, जिसमें आपके पास क्या था? D u one by d x at x equal to a and d u two by d x at x equal to minus b ये हमें पुट करना है। सो आप वो कंडीशन देख लीजिएगा, हमारे पास कंडीशन क्या मिलेगी, ये मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि कहाँ पुट करना है। तो यहाँ पर अब अपन को कहाँ पुट करना है? देखो, इस एक्स की जगह आपको पुट करना है ए इस एक्स की जगह आपको पुट करना है ए इस एक्स की जगह आपको पुट करना है माइनस बी और इस एक्स की जगह आपको पुट करना है माइनस बी तो ये आप देख लेना, है ना? वैल्यूज हम इस तरह से रखेंगे। सो इससे हमें जो कंडीशन मिलेगी वो कुछ इस तरह से मिलेगी a e raise to power iota alpha minus k a minus iota alpha plus k a c में आपके पास कितना था हमारे पास? बीटा माइनस आयोटा के और वहाँ पर हमें कितना मिल जाएगा? D u one by d x put करना था ना हमें? हाँ तो राइट हमारे पास अच्छा वैल्यू भी हमारे पास आएगी। हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सो ए से आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा iota alpha minus k okay and यहाँ पे हमारे पास बी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, इस बी के साथ आपके पास मल्टीप्लाई हो जाएगा minus iota alpha plus k मैंने मल्टीप्लाई नहीं किया। सी में आपके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे बीटा माइनस आयोटा के और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा बी माइनस, यहाँ पे आपके पास आ जाएगा beta plus iota k e raise to power beta plus iota k times b. ये आप देख लेना, हमने बस वैल्यूज पुट करी है यहाँ पे। हो सकता है मैंने थोड़ा सा माइनस प्लस मिस कर दिया हो तो आप उसको वेरीफाई कर लीजिएगा। तो हमारे पास चार इक्वेशन मिली है और अगर हम चारों इक्वेशन को ध्यान से देखें तो चारों इक्वेशन में ही हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड में ए बी है और राइट हैंड साइड में हमारे पास सी डी है। तो सारे जो सी डी वाले टर्म्स हैं, अगर हम लेफ़्ट साइड में लेके आ जाएँ चारों इक्वेशन में तो ए बी वाले टर्म हमारे पास पॉजिटिव में आ जाएँगे और सी डी वाले सारे टर्म हमारे पास नेगेटिव में आ जाएँगे। तो ये सिचुएशन में इस चार इक्वेशन को सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, मैट्रिक्स मेथड यूज़ करेंगे। मैट्रिक्स मेथड का मतलब है हमें चार इक्वेशन मिली है सपोज़ इस तरह से, है ना? A B then minus C then minus D इसका आपके पास कुछ ना कुछ कोफिशियंट है मान लीजिए यहाँ पे, है ना? कुछ ना कुछ आपके पास कोफिशियंट मिल रहा है और इक्वल टू ज़ीरो क्योंकि हमने सी डी वाले टर्म को सबको लेफ़्ट हैंड साइड में ले रहे हैं। नेक्स्ट आपके पास A B minus C minus D again आपके पास कोई ना कोई कोफिशियंट आ रहा है। सिमिलरली आपके पास दो इक्वेशन और मिल रही है और उसमें भी आपको ज़ीरो ज़ीरो मिल रहा है। सो, ऐसी इक्वेशन जब हमारे पास होती है तो हम उसे मैट्रिक्स मेथड से सॉल्व करते हैं जिसमें फ़र्स्ट मैट्रिक्स जो बनती है वो सिर्फ़ इन कोफिशियंट्स की बनती है हमारे पास। ओके फ़र्स्ट मैट्रिक्स जो हमारे पास बनेगी वो सिर्फ़ कोफिशियंट्स की बनेगी और सेकेंड आपके पास बनता है ए बी सी डी और हम उसको करते हैं ज़ीरो के इक्वल। तो because आपके पास ए बी सी डी तो ज़ीरो नहीं हो सकते, क्योंकि अगर ये ज़ीरो हो गए तो वेव फ़ंक्शन ही ज़ीरो हो जाएगा और वेव फ़ंक्शन ज़ीरो होने का मतलब इलेक्ट्रॉन वहाँ पे नहीं है, इसलिए हम इस कोफिशिएंट को ज़ीरो करेंगे। तो प्रीवियस स्लाइड्स में आपके पास जो हमने चार इक्वेशन निकाली है, उनमें से हर इक्वेशन में आपको ए बी माइनस सी और माइनस डी के जो, या फिर सी के, सिर्फ़ सी और डी, क्योंकि मैंने यहाँ पर सी लिया है ना तो सी का जो कोफिशिएंट होगा और जो डी का कोफिशिएंट होगा, उन कोफिशिएंट की हमको मैट्रिक्स बनानी है और उस मैट्रिक्स को हमको ज़ीरो के इक्वल प्रूव करना है। तो आपके पास जो मैट्रिक्स बनेगी वो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, आप वेरीफाई कर लेना। सबसे फ़र्स्ट इक्वेशन हमें क्या मिली थी? सबसे फ़र्स्ट मिली थी a plus B is equal to C plus D. तो उसमें आपके पास सी और डी को लेफ़्ट हैंड साइड में आप लेके आओगे तो आपके पास माइनस सी माइनस डी होगा, तो आपके पास वन वन माइनस वन और माइनस वन, ये डिटर्मिनेंट आपको ज़ीरो के इक्वल प्रूव करना, ध्यान रखना। तो वन के नीचे सेकंड आपके पास कंडीशन मिली थी iota alpha minus K minus iota alpha plus K minus beta minus iota K और यहाँ बीटा प्लस आयोटा के। ये सी डी के कोफिशिएंट है, ये ए बी की है। थर्ड रिलेशन से हमें मिला था iota alpha minus K A alpha plus K A beta minus iota K B beta plus iota K B. Fourth हमें मिला था आयोटा अल्फ़ा माइनस के, ये देख लीजिएगा मैंने लिख भी रखे हैं एंड मे बी मैं कोई माइनस प्लस यहाँ पे हो सकता है मुझसे मिस्टेक हो गई हो, तो आप अपने जो नोट्स हैं या जो बुक है उसमें थोड़ा सा एक बार वेरीफाई कर लेना और आप खुद भी कैलकुलेशन करके इसको एक बार क्रॉस वेरीफाई करना, because इतनी सारी कैलकुलेशन है एंड प्लस मेरे पास बार बार पेज को पीछे जाना पड़ता है, सो हो सकता है कुछ मिस हो जाए।
तो ये हमें डिटर्मिनेंट मिलता है। अब यहाँ पर जो ये फोर बाय फोर का डिटर्मिनेंट है, अगेन इसको सॉल्व करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, इसलिए हमारे सिलेबस में हम क्या करेंगे, इस जो डिटर्मिनेंट है इसकी जो फाइनल वैल्यू आएगी इसको पूरा सॉल्व करने के बाद हम डायरेक्टली उस फाइनल वैल्यू पर जाएँगे। सो, अगर हम इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करते हैं तो जो रिजल्ट हमें मिलता है वो हमारे पास होता है कुछ इस तरह से, beta square minus alpha square, ये साइन हाइपरबोलिक फंक्शन है, sine alpha A cos hyperbolic beta B cos alpha A is equals to cos K A plus B. तो जो ऊपर वाले इक्वेशन है, डिटर्मिनेंट है, उसको आप देख लीजिएगा, इसको सॉल्व करने से हमें ये मिलता है यहाँ पे, ठीक है। ये इक्वेशन आपको डायरेक्टली याद रखनी है जो हमें सॉल्व करेंगे। अब अगेन इस ये जो इक्वेशन हमें मिली है इसमें भी हम एक केस लेते हैं, उसी केस के लिए हम इसको स्टडी करेंगे। और वो केस ये है कि अगर हमारा we note जो है वो इन्फिनिटी को अप्रोच करे और जो बी है वो जीरो को अप्रोच करे, तो जो पिक्चर आपके पास बनेगी पोटेंशियल की वो कैसी बनेगी। तो बेसिकली आप क्या क्या रहे हो, we note आपके पास कौन सी हाइट थी ये, इसका मतलब इस बैरियर को आप ऊपर ले जाओ, बहुत ले जाओ, क्योंकि आपको इसकी हाइट बढ़ाते जाना है, बढ़ाते जाना है, तो ये इन्फिनिटी हो जाएगा। और बी आपके पास क्या थी, इसकी थिकनेस थी, और वो आपने लगभग कितना कर दिया, जीरो कर दिया। तो ये जो आपके पास पोटेंशियल है ये बन जाएगा डेल्टा पोटेंशियल या डेल्टा फंक्शन के जैसा। डेल्टा फंक्शन क्या होता है, डेल्टा फंक्शन ऐसा फंक्शन होता है जो हर जगह जीरो वैल्यू देता है, एक पर्टिकुलर वैल्यू पर वो इन्फिनिटी के अबाउट बहुत लार्ज वैल्यू देता है और वापस वो जीरो हो जाता है। तो आप भी तो यही कर रहे हो, आप इस बैरियर को ऊपर से लेके ऊपर तक जाए जा रहे हो, जाए जा रहे हो, तो ये ऊपर बढ़ता जा रहा है और आपने इसकी जो थिकनेस है वो लगभग क्या कर दी, जीरो कर दी। तो आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ये हाइट we note बहुत ज्यादा है और आप अगर इसकी विड्थ देखो तो ये विड्थ कितनी आ रही है, लगभग जीरो आ रही है। तो ये वाला फंक्शन आपके पास कैसा बन जाता है, डेल्टा फंक्शन बन जाता है। तो इस पोटेंशियल में आपके पास डेल्टा पोटेंशियल हो जाता है कब, जब आप ये वाला केस ले लेते हो। ऑल्सो ध्यान रखना we not infinity और बी टेंस टू जीरो में जब इनका प्रोडक्ट कहीं पे आएगा तो ये प्रोडक्ट आपके पास कैसा होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए। और फाइनाइट हो भी सकता है, सपोज we not बहुत लार्ज नंबर है, मान लीजिए एक लाख या दस लाख ले लो, और बी इक्वल टू जीरो कितना है, point zero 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 one. तो अगर पॉइंट जीरो जीरो वन को फिर से आप दस लाख से मल्टीप्लाई भी करें तो आपके पास क्या आ जाएगा, टेन या हंड्रेड आएगा, फाइनाइट नंबर आ गया। तो ये पॉसिबल है हमारे पास, ओके। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, अब ये वाली जो इक्वेशन हमें मिली है, ये वाली इक्वेशन, इसमें हम अप्लाई करते हैं क्या, बी टेंस टू जीरो। तो देखो जब बी टेंस टू हम जीरो करते हैं तो जो साइन हाइपरबोलिक फंक्शन होता है, अपन ने देखा होगा जब थीटा टेंस टू जीरो होता है तो साइन थीटा को केवल थीटा ले सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही साइन हाइपरबोलिक में भी करते हैं। बी टेंस टू जीरो पे आपके पास ये जो थीटा है वो कितना हो जाएगा, नियरली इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में साइन हाइपर बोलिक बीटा बी जो है उसे हम सिंपली क्या लेंगे, बीटा बी लेंगे। साथ में ही आपके पास कॉस थीटा है और अगर थीटा ज़ीरो को अप्रोच करता है तो कॉस थीटा क्या हो जाता है, वन हो जाता है। तो हम यहाँ पर कॉस हाइपरबोलिक बीटा बी को क्या लेंगे, वन से रिप्रेजेंट करेंगे। तो हमारे पास ये जो इक्वेशन है वो कैसी बन जाएगी, ये इक्वेशन आपके पास बन जाएगी beta square minus alpha square upon two alpha beta. यहाँ पे हमारे पास था साइन हाइपरबोलिक बीटा बी, वहाँ पे अब आ जाएगा बीटा बी, यहाँ पे था sine alpha A plus cos hyperbolic beta B था और कॉस हाइपरबोलिक बीटा बी की जगह हमारे पास वन हो जाएगा। तो सिंपली आपके पास यहाँ पर बनेगा cos alpha A is equals to cos, अब देखो यहाँ पर आपके पास था कॉस के के साथ में था, यहाँ पे के के साथ में था A plus B, but because हमने बी को ज़ीरो ले लिया है तो यहाँ पर सिंपली क्या बचेगा, कॉस के ए बचेगा। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं। रीअरेंज में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर आप क्या करें, आप ए से डिवाइड कर दीजिए, ओके, और आप ए से ऊपर मल्टीप्लाई भी कर दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है इससे, है ना। अब हम क्या करते हैं, इस टर्म को देखो, हम लिखते हैं beta square minus alpha square, साथ में आपके पास देखो क्या है, A beta B, A beta B है, इसमें से मैं ए यहाँ पर लिख रही हूँ और बीटा बी यहाँ पर लिख रही हूँ, जो कि हम कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये नीचे आपके पास टू अल्फा बीटा है, इसमें से मैं केवल टू बीटा यहाँ पर ले रही हूँ, अल्फा को मैं इसके साथ में लूँगी, तो अल्फा को मैं यहाँ पर लूँगी तो हमारे पास क्या बनेगा, sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A is equals to cos K A. ये कंडीशन ध्यान रखना, हमें बी टेंस टू ज़ीरो के लिए मिल रही है, ओके। अब ये पूरा जो टर्म है, ये इस पूरे टर्म को हम रिप्रेजेंट करते हैं पी से, तो यह हो जाएगा अपना पास P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A is equals to cos K A. ये इक्वेशन आपके पास कहलाती है Kronig Penney equation, okay, Kronig Penny equation. इस इक्वेशन को हम बोलते हैं Kronig Penny इक्वेशन। अब यहाँ पर पी को थोड़ा सा देखते हैं वापस से, पी हमारा क्या था, सो पी हमने लिखा है A beta square minus alpha square beta B upon two B. अगर हम वैल्यू पुट करें तो देखो ए आपके पास हो जाएगा बीटा स्क्वायर। सबसे शुरुआत याद कीजिए बीटा स्क्वायर क्या था, बीटा स्क्वायर था two M upon H cross square V naught minus E, ये तो था beta square minus alpha square आपका था two M E upon H cross square. यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, वापस आप बीटा बी रहने दीजिए और आपके पास कितना आ जाएगा टू बीटा। बीटा से बीटा आपका यहाँ क्या हो रहा है, कैंसिल आउट हो रहा है, बीटा से बीटा हमारे पास क्या हो रहा है, कैंसिल आउट हो रहा है, तो इसको कैंसिल आउट कर दीजिए यहाँ से, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब ये देखिए इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा, two M E upon H cross square, और यहाँ पर भी क्या है two M E upon H cross square, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो हमारे पास कितना आ रहा है देखिए ए, और यहाँ पे हमारे पास आ रहा है B upon two, A B upon two को तो रहने देते हैं, और अंदर हम आ, आ, अंदर हम इस टर्म को क्या लिखते हैं यहाँ पे, आ, ये हमारे पास आ जाएगा two M upon H cross square V naught minus two E.
ये हमारे पास आ जाएगा और हमारे पास आ चुका है यहाँ पे ए बी अपॉन टू। साथ में हमारे पास इस देखो टू से टू भी कैंसिल आउट हो रहा है तो ये आपके पास आ रहा है A B V naught minus two E M upon H cross square. ये आपके पास पी की वैल्यू आ रही है। अगर मान लीजिए, क्योंकि हमने क्या कंडीशन ली है, हमने we note को ऑलमोस्ट इन्फिनिटी ले लिया है, तो we note क्या हो जाएगा, बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाएगा। अगर ये बहुत लार्ज क्वांटिटी हो चुकी है तो उसके सामने इस टू ई को आप क्या ले सकते हो, जीरो ले सकते हो। अगर उस टू ई को हमने यहाँ पर जीरो ले लिया तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखो A B V naught M upon H cross square हो जाएगा, करेक्ट। या फिर आप इसे लिख सकते हो यहाँ से M A upon H cross square को अलग से लो तो ये आपके पास क्या बन रहा है, ये आपके पास बन रहा है we not be. तो आपके पास we not be basically था क्या, we not be आपके पास एरिया है आपके पोटेंशियल बैरियर का, अवरोधक का एरिया है, क्योंकि आपके पास ये से यहाँ तक की हाइट थी वी बी और ये आपके पास है we not, तो ये एरिया आपके पास कितना आ रहा है, this area is V naught B, तो ये आपके पास बैरियर का एरिया है। और यहाँ पर पी का फिजिकल सिग्निफिकेंस यही है कि पी की जो वैल्यू आई है वो हमारे पास एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई है। पी की वैल्यू जो है वो किसकी प्रोपोर्शनल है, we not be. तो अगर पी की वैल्यू बढ़ती है इसका मतलब बैरियर का एरिया बढ़ेगा, अवरोधक ज्यादा बढ़ेगा, आपके पास पोटेंशियल बढ़ेगा। और अगर we not be घटता है तो आपके पास ये इसका एरिया भी डिक्रीज होता जाएगा। तो देखो अगर मान लीजिए पी जीरो हो जाता है तो पी जीरो होने का मतलब ये पूरा का पूरा जो पोटेंशियल है ये खत्म हो जाएगा। अगर ये पोटेंशियल ही खत्म हो जाएगा तो आपके पास याद करो इस तरह के पोटेंशियल था, इसका मतलब ये वाली वैल्यू जो है ये खत्म हो गई। अगर खत्म हो गई तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो अंदर है वो क्या हो जाएँगे, बिल्कुल फ्री हो जाएँगे, फ्रीली मूव करेंगे। तो हम ये वेरीफाई करते हैं कि क्या वाकई में पी इक्वल टू जीरो करने पर ऐसा होता है। सो देखो अगर हम पी इक्वल टू जीरो करते हैं तो Kronig Penny इक्वेशन हमें क्या मिली थी, P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A is equals to cos K A. अगर पी इक्वल टू जीरो कर दो तो ये पूरा टर्म, फर्स्ट वाला टर्म जीरो हो गया, cos alpha A is equals to cos K A हो जाएगा। सो अल्फा ए किसके बराबर हो जाएगा, के ए के बराबर हो जाएगा। So alpha A is equals to K A, और यहाँ से आपके पास लिख सकते हैं alpha square is equals to K square. Alpha square क्या था, two M E upon H cross square is equals to K square. यहाँ से ई की वैल्यू आप निकालिए, H cross square K square upon two M. Last lecture में मैंने आपको बताया था कि ये फ्री पार्टिकल की एनर्जी होती है, इसका मतलब पी बराबर जीरो होने से वहां का पोटेंशियल पूरा खत्म हो गया, सारे इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो गए, तो हमारी Kronig Penny इक्वेशन सही रिजल्ट दे रही है इस कंडीशन में। तो अब अगर हम लेते हैं पी टेंस टू इन्फिनिटी <clears throat> तो पी टेंस टू इन्फिनिटी में हमें क्या मिलेगा, Kronig Penny equation को वापस देखते हैं। सो Kronig Penny इक्वेशन हमारे पास ये वाली थी, cos alpha A is equals to cos K A। इस p को यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ से डिवाइड कर देते हैं, पूरी इक्वेशन को p से डिवाइड कर दिया, तो आपके पास p tends to infinity पे क्या हो जाएगा, ये टर्म जीरो हो जाएगा और ये टर्म भी जीरो हो जाएगा, यानी कि sine alpha A upon alpha A क्या हो गया, जीरो, या फिर हम लिख सकते हैं साइन अल्फा ए क्या हो गया, जीरो। और जब आपके पास साइन थीटा जीरो होता है तो थीटा की वैल्यू क्या होती है, एन पाई होती है, तो अल्फा ए कितना हो जाएगा, एन पाई हो जाएगा। हम दोनों साइड में स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अल्फा स्क्वायर की वैल्यू पुट करते हैं two M E upon H cross square A square is equal to N square pi square. यहाँ से अगर आप ई की वैल्यू निकालते हैं तो N square pi square A, N square pi square H cross square upon two M A square. ये जो एनर्जी होती है वो अगर आपने क्वांटम मैकेनिक्स में पढ़ा है तो ये इनफानाइट पोटेंशियल की एनर्जी होती है, यानी कि वी की वैल्यू इधर भी इनफानाइट है, इधर भी इनफानाइट है और पार्टिकल यहाँ रखा हुआ है। ये एक विमीय बॉक्स में पार्टिकल की एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, particle in a one D box. So one D box के अंदर, और ये सही भी है, एक्चुअल में जब आपका पास पी इनफानाइट हो रहा है तो we not भी जो है वो क्या हो जाएगा, इनफानाइट हो जाएगा। इसका मतलब जो आपने पोटेंशियल लिया है उसका एरिया आपके पास पहले तो फाइनाइट था, अब आपके पास एरिया को क्या करना है, इनफानाइट करना है। तो इसको इनफानाइट करने के लिए आप क्या करेंगे, बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, ये ऊपर तक जाता जाएगा, इन्फिनिटी को अप्रोच कर जाएगा। सो हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बिल्कुल इधर की भी दीवार इन्फिनिटी हो गई और इधर की भी दीवार आपके पास इन्फिनिटी हो गई और इलेक्ट्रॉन यहाँ फंस गया। तो ये बिल्कुल सिमिलर ही तो है, बिल्कुल ऐसे पोटेंशियल के जिसमें आप v equal to infinite लेते हो, यहाँ पर भी v equal to infinite लेते हो और पार्टिकल यहाँ होता है, तब उसकी जो एनर्जी हम निकालते हैं क्वांटम मैकेनिक्स में तो वो कितनी आती है, N square pi square H cross square upon two M A square. और हमारे पास भी वही आ रहा है क्योंकि ये विड्थ भी हमारे पास कितनी आई है, ए आई है, तो सेम टू सेम हमारे पास यहाँ पर भी विड्थ ए होती है, आप क्वांटम मैकेनिक्स में देखिएगा। सो ये रिजल्ट आपको वहां पर मिलते हैं। ओके, सो I hope ये चीज समझ में आ गई। अब हम एक चीज और देखते हैं, अगर हम इसका ग्राफ प्लॉट करें, देखो अगर हम इसका ग्राफ प्लॉट करें तो एक ग्राफ हमें मिलता है, आ, मैं आपके पास जस्ट होल्ड ऑन एक ग्राफ बनाती हूँ। इसमें वाई एक्सिस पे हम क्या रखेंगे, P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A, और right hand side X axis पे हम रखेंगे यहाँ पे अल्फा ए। तो अल्फा ए की वैल्यू चेंज करेंगे तो फंक्शन आपके पास चेंज हो जाएगा। तो जब इसका ग्राफ प्लॉट किया जाता है तो जो ग्राफ आता है वो कुछ इस तरह से आता है। आप बुक में थोड़ा और अच्छे से देख लीजिए इसको, मैं रफ रफली आइडिया दे रही हूँ आपको। ये ग्राफ आपका इस तरह से मिलता है यहाँ पे। ओके, तो ये गया, ये इस तरह से।
सॉरी ये तो यूनिफॉर्म होता है, मैंने थोड़ा यूनिफॉर्म नहीं बनाया। एनीवेज मैं एक्सप्लेन कर दूँगी जो चीज़ आपको एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ। तो देखो एक्चुअल में आपके पास ये वैल्यू होती है यहाँ पर प्लस वन और ये वैल्यू होती है माइनस वन और ये होता है अल्फ़ा ए की वैल्यू ज़ीरो। सो आप ध्यान से देखें एक्चुअल में यहाँ पर क्या है वाई एक्सिस पे साइन का टर्म है और कॉस का टर्म है। हमें पता है कि साइन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू माइनस वन और प्लस वन हो सकती है, कॉस की भी मिनिमम वैल्यू माइनस वन और प्लस वन हो सकती है। बट because आपके पास यहाँ साइन और कॉस टर्म का एडिशन हो रहा है, साइन और कॉस टर्म मिलके जुड़ रहे हैं, जब जुड़ रहे हैं तो पॉसिबल है कि ये जो फ़ंक्शन है ये वैल्यू की इसकी वैल्यू प्लस वन से ज़्यादा भी हो सकती है और माइनस वन से कम भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे अकेला साइन नहीं है और अकेला कॉस नहीं है, उन दोनों का टोटल आप ले रहे हो। तो होता क्या है कि ये फ़ंक्शन जो है जब इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं तो कभी इसकी वैल्यू प्लस वन से ज़्यादा हो जाती है, कभी इसकी वैल्यू यहाँ पे देखो माइनस वन से भी कम हो जाती है। लेकिन अगर हम इस इक्वेशन का राइट हैंड साइड देखें तो आपके पास राइट हैंड साइड क्या मिल रहा है, राइट हैंड साइड में हमारे पास था कॉस के ए। सो ये वैल्यू तो प्लस वन और माइनस वन से एक्सीड कर सकती है क्योंकि साइन और कॉस का टोटल है, पर राइट हैंड साइड में सिर्फ कॉस है और कॉस अकेला जो है वो प्लस वन से ज्यादा हो नहीं सकता, माइनस वन से कम हो नहीं सकता। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें लेफ्ट हैंड साइड की सिर्फ वही वैल्यूज रखनी पड़ेगी जो कि माइनस वन और प्लस वन के बीच में आती है, क्योंकि उस रीजन में आपके पास कॉस जस्टिफाई हो जाता है। अगर आपने प्लस वन से ज्यादा ले लिया और माइनस वन से कम ले लिया तो आपके पास कॉस की वैल्यू क्या, राइट हैंड साइड वाला फंक्शन क्या हो जाएगा, इनवैलिड हो जाएगा, क्योंकि कॉस की वैल्यू तो नहीं जा सकती है प्लस वन से। सो हम इस ग्राफ में क्या करते हैं, इस ग्राफ में हम देखते हैं कि प्लस वन से एक्सीड कब कब हुआ। तो ये देखो यहाँ वाला कर्व जो है ये प्लस वन से बाहर बन रहा है, तो हम यहाँ पर एक बाउंड्री ड्रॉ कर देते हैं और एक बाउंड्री ड्रॉ कर देते हैं और इस रीजन को हम ब्लॉक कर देते हैं। हम ये कहेंगे कि ये वैल्यू हम नहीं लेंगे। फिर आपके पास देखो यहाँ पे ये माइनस वन है, है ना, ये बाउंड्री यहाँ पे माइनस वन हो गई ग्राफ की वैल्यू, यहाँ पर भी माइनस वन है, तो ये जो रेंज आ रही है ये आपके पास माइनस वन से भी नीचे जा रही है। तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट से वर्टिकल एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर भी हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और हम इस रीजन को ब्लॉक कर देंगे। हम कहेंगे हम ये इन वैल्यूज को अलाउड नहीं करेंगे। फिर देखो ये वाला कर्व यहाँ से यहाँ तक आपके पास कहाँ जा रहा है, प्लस वन से एक्सीड कर रहा है, सो हम फिर से यहाँ पे एक लाइन प्लॉट कर देंगे और ये दो ब्लॉक, ये देखो फिर से आपके पास इस तरह से जा रहा है, तो हमने इसको ब्लॉक कर दिया। अच्छा, अब हमारे पास क्या हो रहा है कि ये जो रीजन है यहाँ से यहाँ तक जो ब्लू लाइन से मैंने कर्व बनाया है ये आराम से आपके पास प्लस वन से माइनस वन के बीच में आ रहा है, तो हम इसको अलाउ कर देंगे कि ये हम अलाउ कर रहे हैं, ये भी हम अलाउ कर रहे हैं और ये भी हम अलाउ कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं आपके पास अलाउड बैंड जो आ रहा है वो ब्लू कलर से शेडेड है, रेड वाला हम अलाउ नहीं कर रहे हैं। फिर अपने पास ब्लू आता है वो अलाउड है, रेड वाला फिर से अलाउड नहीं है, फिर हमारे पास ब्लू वाला अलाउड है। तो आपके पास ये एनर्जी के बैंड बन रहे हैं बेसिकली, और इनके अंदर आपके पास होता क्या है, इन्हीं को हम बोलते हैं कि हमारे पास एनर्जी का एक बैंड होता है, उसके बाद जब हमारे पास दूसरा बैंड आता है तो इसके बीच में हमारे पास एनर्जी गैप मिलता है। जैसे हम इंसुलेटर की बात करते हैं, सो इंसुलेटर के अंदर हमारे पास क्या होता है, ये वैलेंस बैंड होता है, ये कंडक्शन बैंड होता है और बीच में आपके पास गैप आता है। सो उस गैप को Kronig Penny ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया और वही इसका मीनिंग है। ये जो गैप आपके पास आ रहा है ये देखिए, ये रेड वाले जो हैं वो गैप हैं और जो ब्लू वाले हैं वो अलाउड एनर्जी के बैंड होंगे। आई, तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई है कि ये जो ग्राफ है उससे हमें फॉरबिडन गैप का आइडिया मिल जाता है कि जो एनर्जी के बैंड अलाउड नहीं होते हैं वो क्यों अलाउड नहीं होते हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ एक है हमारे पास कि ये जो अलाउड बैंड है, ये ब्लू कलर वाला है, इसकी अगर बाउंड्री देखो आप, इसकी बाउंड्री यानी कि बाउंड्री के बाद क्या होगा, फॉरबिडन गैप शुरू हो जाएगा। तो अगर हम बाउंड्री की वैल्यू देखें तो हमें पता है बाउंड्री हमें कहाँ मिलेगी, बाउंड्री हमें तब मिलेगी जब इस कॉस की वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, ये पूरा फंक्शन क्या हो जाएगा, क्योंकि आप बाउंड्री कहाँ तक ले रहे हो, जब इस फंक्शन की वैल्यू या तो प्लस वन हो या फिर माइनस वन हो, क्योंकि जैसे ही ये फंक्शन प्लस वन से ज्यादा जाता है आप रेड जोन स्टार्ट कर देते हो। इसका मतलब रेड जोन जहाँ से शुरू हो रहा है वो ये वाला पॉइंट है और ये वाले पॉइंट पे आपके पास फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस वन। सिमिलरली रेड आपके पास देखो एक यहाँ से भी स्टार्ट हो गया था, तो इस वाली वैल्यू कितनी आ रही है, प्लस वन। तो जब आपके पास ये फंक्शन प्लस वन होता है या माइनस वन होता है तब आपको अलाउड बैंड की बाउंड्री मिलती है और उस बाउंड्री पे राइट हैंड साइड भी क्या होना चाहिए, प्लस वन या माइनस वन, यानी कि कॉस के ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, प्लस माइनस वन होनी चाहिए। तो देखो अगर आपके पास कॉस के ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, प्लस माइनस वन होनी चाहिए एट the boundary, ये आपके पास बाउंड्री है ऑफ अलाउड बैंड। ग्राफ में आपको समझ में आ गया है, है ना। अलाउड बैंड की बाउंड्री पे हमें क्या मिलेगा, left hand side plus one मिलेगा, तो राइट हैंड साइड भी प्लस माइनस वन मिलेगा। इसका मतलब अब, अब हमें पता है कि कॉस के ए की वैल्यू प्लस माइनस वन कहाँ होती है आपके पास, कॉस के ए की वैल्यू आपके पास अगर प्लस माइनस वन होती है तो उस कंडीशन में सो, आपके पास कॉस के ए की वैल्यू कितनी मिल रही है, सॉरी के ए की वैल्यू आपको कितनी मिलेगी, एन पाई मिलेगी, राइट। तो यहाँ से के की वैल्यू देखो आपके पास कितनी मिल रही है, एन पाई अपॉन ए मिल रहा है प्लस माइनस, क्योंकि uh, अगर आप एन की वैल्यू वन रखे तो पाई हो जाएगा, कॉस पाई कितना मिलेगा, माइनस वन मिलेगा। सिमिलरली एन की वैल्यू टू रखे तो टू पाई हो जाएगा, कॉस के ए कॉस टू पाई कितना हो जाएगा, प्लस वन, तो plus one minus one plus one minus one हमें मिलता रहेगा अगर हम यहाँ पर के ये थीटा की वैल्यू को क्या रखें, एन पाई। तो देखो आपके पास के की वैल्यू कितनी मिल रही है, एन पाई ए। तो जब आप एन की वैल्यू प्लस माइनस वन रखेंगे तो ये वैल्यू आपको कितनी मिलेगी, plus minus pi by A, right. और फिर अगर आप प्लस माइनस टू रखेंगे तो आपको कितना मिलेगा, plus minus two pi by A. तो ये आपके पास बाउंड्री मिल जाती है और इसी बाउंड्री की वजह से हम ये बात बोलते हैं कि जब के ए की value minus pi by A से प्लस पाई बाय ए होगी तो ये जो रेंज होगी इसे हम बोले, बोलते हैं फर्स्ट ब्रिलुआ जोन, जो कि मैंने लास्ट सेशन में आपको लास्ट लेक्चर में मैंने बोला था कि हम पहला Brillouin zone minus pi by A से प्लस पाई बाय ए लेते हैं। क्यों? क्योंकि आपको जो अलाउड बैंड मिलता है, आपको जो पहला अलाउड बैंड मिलेगा उसकी बाउंड्री है आपके पास प्लस पाई बाय ए और minus pi by A. Actual में क्या हो रहा है कि प्लस पाई बाय ए के बाद में आपका फॉरबिडन बैंड स्टार्ट हो जाएगा, है ना, वो गैप स्टार्ट हो जाएगा। और इधर भी माइनस पाई बाय ए के बाद आपके पास क्या मिल जाएगा, फॉरबिडन गैप शुरू हो जाएगा। तो ये आपके पास पहले अलाउड बैंड की बाउंड्री है, क्योंकि आपको यही तो मिल रहा था, यहाँ पे जो हमें ग्राफ मिल रहा था।
वो कुछ इस तरह से तो मिल रहा था आपको, राइट। तो हमारा पहला अलाउड बैंड शुरू कहाँ से हो रहा था, यहाँ से शुरू हो रहा था और यहाँ तक ही जा रहा था। तो यहाँ एक लाइन खींच दो, यहाँ एक लाइन खींच दो, क्योंकि इसके बाद तो ये देखो एक्सीड कर गया था, तो ये तो अपने पास गैप आ गया था, इसमें हम अलाउड नहीं कर रहे थे, तो ये हमें ब्लू वाला मिल रहा था। इसका मतलब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू ये आपके पास अलाउड है। सो बाउंड्री आपको कहाँ पर मिलती है, plus minus pi by A पर हमें यहाँ पर बाउंड्री मिलती है। इसी तरह से हमारा जो दूसरा होगा, सो यहाँ पर देखिए अगर मैं के के रूप में आपको बनाऊं तो यहाँ पे आपके पास सपोज करो माइनस पाई बाई ए है और प्लस पाई बाई ए है, तो ये जो रेंज होती है इसे हम बोलते हैं फर्स्ट ब्रिलुआ जोन। और आपके पास सपोज यहाँ पर आ रहा है minus two pi by A और यहाँ पर आ रहा है plus two pi by A, तो सेकेंड ब्रिलुआ जोन कौन सा होगा ध्यान रखना, सेकेंड यहाँ से यहाँ तक माना जाएगा, minus two pi by A से माइनस पाई बाई ए और यहाँ पर माना जाएगा, ये आपके पास सेकेंड होगा, ये आपके पास सेकेंड होगा। सपोज आपके पास आता है minus three pi by A यहाँ और प्लस थ्री पाई बाई ए यहाँ पे, तो थर्ड कौन सा होगा, यहाँ से यहाँ तक का थर्ड होगा और यहाँ से यहाँ तक का थर्ड होगा। सो इस तरह से आपके पास जो ब्रिलुआ जोन है वो भी हमारे पास एक्सीड करते जाएंगे। बाकी ब्रिलुआ जोन के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। So thank you so much everyone.